हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल फ्रेंट्स देखो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही ब्यूटिफिल और एजी निटिंग पैटन देखो फ्रेंट्स इस पैटन को आप अपने आल प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकते हो देखने में बहुत ही प्रोजेक्ट पर आप इस डिसाइन को अप्लाई कर सकते हो यह देखिए इसकी बैक साइट उल्टी तरब से ऐसे दिखाई देता है और यह इसके फ्रंट साइड यानि राइट साइड है जो चलो फटाफट से बनाना शुरू करते हैं और हाँ इस डिसाइन को बनाने के लि और चार फंदे एक्षा रखेंगे ठीक है तो चलो बनाते हैं इसे देखो फ्रेंट मैंने इस पर चौबिस फंदे डाले हैं 24 स्टिचेज दस तुनी 20 बीस बीस फंदे तो डिसाइन के लिए हैं और चार फंदे एक्षा है तो इस तरह से टोटल यह 24 फंदे हैं आपने इस इस तरह से फंदे रखने हैं 10 10 10 अपने चार एक्षा करने हैं राइट साइड से देखें फर्स रो बनाएंगे फर्स रो राइट साइड के वल दो सलाई का ही डिजाइन है तो आपने दोनों सलाई ध्यान से देखनी है देखिए पहला फंदा हमने सीधा उतारेंगे आप च देखिए इस फंदे को छोड़के दूसरे नंबर का जो यह फंदा है इस फंदे को हमने बैक लूप से बुनना है पीछे की तरफ से देखिए इस तरह से यह देखिए इस तरह से हमने पीछे से इस सलाई पे इस फंदे पे सलाई डालनी है और इससे पहले बुनेंगे ऐसे फिर हमने फिर्ष्ट वाले फंदे को बुनना है यह देखिए इस तरह से फिर से इन दो फंदों को भी वैसे ही बुनेंगे पहले सेकंड नमबर के फंदे को हमने बैक लूप से बुनना है पीछी की तरफ से इस तरह से बुनेंगे फिर फिर्ष्ट वाले फंदे को बुनेंग कि ए बहुत फिर हम करेंगे ऐसे ही दूसरे नंबर के फंदे को पहले बुनेंगे और फर्ष्ट वाला फंदे को बाद में बुनेंगे इस तरह से ये देखिए टोटल ये 10 फंदे हो गए चार फंदे ये और 6 फंदे ये टोटल 10 फंदे हैं इनी 10 फंदों को हमने फिर से रिपीट करना है 4 फंदे हमने उल्टे बनाने है इस फंदे को आप चाहे तो as t चाहे तो आप इसे उल्टा बना सकते हो तो इस तरह से चार फंदे उल्टे होते हैं एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे धागा पीछे फिर से इन दो फंदों को हमने क्रॉस करना है पहले सेकंड नंबर के फंदे को बनेंगे पीछे से फिर आगे से इस फंदे को उठाएंगे और इसे बुनेंगे इस तरह से फिर दूसरे फंदे दो फंदो इन दो फंदो को भी ऐसे ही बनाएंगे फिर दो फंदो को फिर से बनाएंगे तीन बार हमने ये करना है यानि कि टोटल 6 फंदों पर हमने यह डिजाइन बनाना है यह देखिए इस तरह से यहां से लेके यहां तक यह 10 फंदे हो गए ठीक है लाश्ट में हमारे 4 फंदे बचेंगे चारों को उल्टा बनाना है यह हमारी इस तरह से 1st रों कंप्लीट होगी यहां पर अब देखिए 2nd रों बैक साइड दूसरी सलाई उल्टी तरब से पहला फंदा एस्टीच है सीधा उतारेंगे यह फंदा हमारा एस्टीच भी है और इसे हम डिजाइन में भी काउंट करेंगे 2 फंदे, 3 और 4, 4 फंदे उल्टे धागा शौरी धागा आपके बार यहीं रहेगा अब देखिए अब हमने पहले इस वाले फंदे को उल्टा बनाना है 2 नमबर के फंदे को पहले बनाएंगे फिर 1 वाले फंदे को बनाएंगे इस तरह से फिर से इसी तरह से करेंगे पहले 2 नमबर के फंदे को बनेंगे उल्टा फिर फर्स्ट फंदे को बनेंगे उल्टा दो बार हो गया फिर तीसरी बार भी हमने ऐसे ही करना है इसके बाद चार फंदे उल्टे बनाने है एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे बनाने है फिर से इन दो फंदों को हमने ट्विस्ट करना है पहले दूसरे फंदे को बनेंगे उल्टा फिर फर्ष्ट वाले फंदे को बनेंगे उल्टा दूसरी बार भी करेंगे ऐसे ही पिर तीसरी बार तीन तीन बार हमने ऐसे करना है यानि कि टोटल छे फंदों में ये इस तरह से हमने करना है लाश्ट में हमारे चार फंदे बचें नहें देखे इस तरह से हमारा यहां पर डिजाइन डल चुका है बार बार इनी टूरों को बार बार रिपीट करेंगे तो यह हमारा प्यूटिफुल नीटिंग पैटन बन के आता है आप अपने प्रोजेक्ट पे इस डिजाइन को डाल लिए बनाने में भी आसान है और दिख बबाइ